तो दोस्तों आज 16 अप्रैल 2023 बात करेंगे इस वीडियो पे चार ऐसे इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के ऊपर कल बाजार ओपन होने के साथ साथ करेक्शन होने का बहुत ज़्यादा चांस है। अब देखिए मार्केट में 100% गारंटेड तो कुछ भी नहीं है, बट मोस्ट प्रॉब्ली दोस्तों इसमें करेक्शन हो सकता है। तो चलिए फटाफट बिना किसी टाइम वेस्ट के एक एक करके शेयर्स का नाम देख लेते हैं। उसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि एक्चुअल में मुद्दा क्या है। तो देखिए सबसे पहले कंपनी का नाम Infosys लिमिटेड, ये हम सभी को मालूम है कि Infosys का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आउट हुआ था थर्सडे के दिन मार्केट क्लोज हो जाने के बाद, और उसका इंपैक्ट आपको कल यानी मंडे के दिन जरूर देखने को मिलेगा मार्केट के अंदर। बट बात यह है कि थर्सडे के दिन दोस्तों, क्योंकि इंडियन मार्केट क्लोज हो गया था उस टाइम पे, बट यूएस मार्केट तो दोस्तों ओपन था। अब जैसे कि आपको मालूम है Infosys लिमिटेड हो गया, विप्रो लिमिटेड हो गया, ये दोनों कंपनी का शेयर जो है इंडियन मार्केट के साथ साथ यूएस मार्केट के ऊपर भी लिस्टेड है एडीआर वर्जन। तो देखिए Infosys लिमिटेड एडीआर जो है ये फ्राइडे का अपडेट है, 1.43 डाउन में होकर क्लोजिंग दिया। बट अगर आप देखोगे थर्सडे के दिन दोस्तों, जिस दिन रिजल्ट आउट हुआ था, ये शेयर सीधा सीधा 10% गिर गया था। मैं आपको एक बार दिखा के रखना चाहता हूँ कि दो दिन में क्या हाल हुआ है। तो आप देख सकते हो दो दिन पे Infosys लिमिटेड एडीआर के अंदर 11% की गिरावट देखने को मिला। तो आपके दिमाग में जरूर सवाल आया होगा, क्या Infosys लिमिटेड एडीआर में गिरावट हुआ जिस वजह से सर आप बोल रहे हो कि कल इंडियन मार्केट ओपन होने के साथ साथ Infosys लिमिटेड के शेयर में गिरावट होगा? तो जी नहीं, ये तो एक रीज़न है, मैं आपको और दो रीज़न दिखाऊंगा। दूसरा जो रीज़न है दोस्तों, हमने देखा क्वार्टर फोर का रिजल्ट आउट हुआ था थर्सडे के दिन, उसके ठीक नेक्स्ट डे यानी फ्राइडे के दिन दोस्तों बहुत सारे ऐसे ब्रोकरेज कंपनीज है, बहुत सारे एनालिस्ट जो है इसको कवर किया, रेटिंग दिया, डाउनग्रेड किया, उसके साथ साथ टारगेट भी दिया। और मज़े की बात यह है कि ये जो टारगेट वगैरह आया है ये सारे डोमेस्टिक ब्रोकरेज कंपनीज की तरफ से। और अभी तो दोस्तों ग्लोबल ब्रोकरेज कल सुबह सुबह जो कि रेटिंग देगा, टारगेट देगा, तो कहीं ना कहीं उसके ऊपर सबसे ज़्यादा रिएक्ट करेगा। और ज़्यादातर ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी हमने देखा ज़्यादातर यहाँ पे नेगेटिव रेटिंग ही देता है। मतलब आप उठा लीजिए सी एल एस ओ को, आप उठा लीजिए मॉर्गन एंड स्टैनली को। तो जैसे कि आप देख सकते हो नमूरा ने यहाँ पे क्या रेटिंग दिया, देखिए पहले बाई का रेटिंग दिया था, आज के रेट में न्यूट्रल का रेटिंग दिया डाउनग्रेड करके। टारगेट प्राइस कितना दिया था, पहले दिया था सोलह सौ साठ रुपये का, आज के रेट में डाउन करके बारह सौ नब्बे का दिया। रिलायंस सिक्योरिटीज़ की बात करिए, डोमेस्टिक ब्रोकरेज कंपनी बाई से लेके सेल कर दिया, टारगेट प्राइस दिया कितना तेरह सौ पचास। नेक्स्ट अगर हम बात करें एम्बाइट, तो आप देख सकते हो एम्बिट का टारगेट हुआ है तेरह सौ चालीस का। तो उसके बाद आप देख सकते हो डैम कैपिटल यहाँ पे भी डाउनग्रेड किया है, तेरह सौ नब्बे का टारगेट दिया। नेक्स्ट अगर हम बात करें मोतीलाल ओसवाल, मोतीलाल ओसवाल ने दोस्तों यहाँ पे पंद्रह सौ बीस रुपये का टारगेट दिया। और एमकाई ग्लोबल की बात करें यहाँ पे सोलह सौ बीस रुपये का टारगेट दिया। तो ज़्यादातर यहाँ पे डोमेस्टिक ब्रोकरेज कंपनी हमने देखा इसको कवर किया। और कहीं ना कहीं दोस्तों कल जैसे ही सुबह सुबह ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी इसको कवर करेगा तो उसका इंपैक्ट आपको इससे भी ज़्यादा देखने को मिलेगा, यानी C L S A, Morgan Stanley हो गया, इस टाइप की जो बड़े बड़े ब्रोकरेज कंपनीज है। उसके साथ साथ ये तो दूसरा रीज़न मैं आपको बोला। तीसरा रीज़न ये है कि Infosys लिमिटेड, देखिए रिजल्ट खराब होना वो तो अलग बात है, ऐसे हिस्ट्री में मतलब पहले भी हुआ था, कि कोई कंपनी खराब रिजल्ट आने के बावजूद भी चल जाता है मार्केट के अंदर, उसका ऑपोजिट रिएक्शन देखने को मिलता है। बट बात यह है कि इन्फोसिस लिमिटेड सिर्फ खराब रिजल्ट नहीं किया, बल्कि जो मार्केट का एस्टिमेट था, एस्टिमेट होता है ना, पहले कुछ यहाँ पे फोरकास्ट किया जाता है कि हाँ इतना प्रॉफिट हो सकता है, इतना ग्रोथ हो सकता है, तो उसको भी बीट नहीं कर पाया। तो ये तीन रीज़न की वजह से बेसिकली कल इन्फोसिस लिमिटेड के शेयर में गिरावट होने का चांस है। अब बात यह है कहाँ तक गिरेगा, तो दोस्तों ये टॉपिक मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूँ, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना आपको क्या लगता है कि कल इन्फोसिस लिमिटेड का शेयर किस रेंज के भीतर ओपन हो सकता है। अगर आप पूछोगे मेरा क्या ओपिनियन है, तो मैं आपको बोलूँगा मेरे ओपिनियन के अकॉर्डिंग लगभग 1250 से लेके 1300 के भीतर ओपन होने का चांस सबसे ज़्यादा है। यहाँ पे ओपन हो सकता है। अब देखिए क्लोजिंग तो कहीं पे भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है, ओपन थोड़ा डाउन में होके उसके बाद बाइंग प्रेशर देखने को मिला हो सकता है, शेयर जो कि 1350 या 1340 भी आ सकता है, ठीक है। वो डिपेंड करेगा कल मार्केट किस तरफ रहेगा। फिलहाल दोस्तों इसके ऊपर आपका नज़र होना चाहिए, कल इसके अंदर करेक्शन होने का चांस है। अब बात करेंगे इन्फोसिस लिमिटेड, उसके साथ साथ विप्रो लिमिटेड, जो आपको मैं शुरू में बोल रहा था कि विप्रो लिमिटेड और इन्फोसिस लिमिटेड ये दो आईटी stock यूएस मार्केट के ऊपर भी लिस्टेड है इंडियन मार्केट के साथ साथ। लास्ट डे हमने देखा इन्फोसिस के अंदर इंडियन मार्केट में तीन परसेंट की गिरावट था। विप्रो लिमिटेड भी हमने देखा थर्सडे के दिन जो कि one point three two percent गिरावट में क्लोजिंग दिया। बात यह है कि सेम डे पे थर्सडे के दिन जैसे ही यूएस मार्केट ओपन हुआ था, इन्फोसिस लिमिटेड तो छोड़ ही दीजिए दस परसेंट क्रैश हुआ था, बट साथ ही साथ दोस्तों विप्रो लिमिटेड भी गिरा था। यहाँ पे आप देख लीजिए कितने दिनों पे, दो दिन के अंदर अंदर कितना गिरा, साढ़े चार परसेंट के आसपास। तो कहीं ना कहीं दोस्तों इसका भी एक बहुत बड़ा इंपैक्ट देखने को मिलेगा। अब देखिए इन्फोसिस की तरह इतना ज़्यादा नहीं गिरेगा, जिस वजह से आप थोड़ा टेंशन फ्री हो सकते हो अगर आपने विप्रो में इन्वेस्ट किया, क्योंकि शेयर ऑलरेडी का, काफ़ी हद तक यहाँ पे करेक्शन हो चुका है अपने ऑल टाइम हाई से। बट हाँ छोटा मोटा करेक्शन होने का चांस है यहाँ पे, मतलब पकड़ लीजिए कि ढाई परसेंट दो परसेंट के आसपास यहाँ पे गिरने का चांस है। और कहीं ना कहीं शेयर अपना फिफ्टी टू वीक्स जो लो है यहाँ पे टच किया था कुछ टाइम पहले तीन सौ पचपन रुपये, तो उस लेवल के आसपास भी पहुंचने का मुझे लगता है पूरा पूरा चांस है। तो कल दोस्तों विप्रो लिमिटेड, इन्फोसिस लिमिटेड, ये दो शेयर तो आपकी नज़र में जरूर होना चाहिए। अब तीसरा जो कंपनी है दोस्तों, ये आपको थोड़ा सा चौंका देने वाला कंपनी लग सकता है, बट मैं आपको बोलूँगा इसके अंदर भी थोड़ा करेक्शन हो सकता है, एक दो नहीं बल्कि यहाँ पे भी मैं आपको तीन रीज़न बताऊंगा। नाम है H D F C bank limited. H D F C bank का रिजल्ट सैटरडे के दिन आउट हुआ था। ध्यान से मेरे पॉइंट को ऑब्जर्व कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों आपके दिमाग में मतलब जो भी आप यहाँ पे बोलिए कमेंट में। H D F C bank का रिजल्ट नो डाउट बहुत ही अमेजिंग आया, बहुत ही शानदार रहा, बट एक जगह जगह पे दोस्तों कुछ मिस्टेक किया। कौन सी जगह पे? H D F C bank का जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जो नेट प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट है वहाँ पे दोस्तों ड्रॉप देखने को मिला। ये एक रीज़न हो गया कि नेट प्रॉफिट के अंदर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गिरा। उसके साथ साथ मैं आपको यहाँ पे एक बार दिखा के रखना चाहता हूँ कि मार्केट का जो एस्टिमेट था, मतलब हर एक कंपनी का जब रिजल्ट आउट होता है, खास करके जो बड़े company, H D F C bank मतलब बड़े बैंक, इंडिया का लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक, तो मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको इस बार बीट नहीं कर पाया। भले ही दोस्तों net profit year on year basis पे 20% रेज हुआ, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे गिरावट के कारण जो मार्केट का एस्टिमेट था पहले से, मतलब जो फोरकास्ट किया गया था बड़े ब्रोकरेज कंपनीज द्वारा, क्या फोरकास्ट किया गया था, तो आप देख सकते हो जो एस्टिमेट था बारह हज़ार एक करोड़ के आसपास होने का चांस है। हुआ कितना, बारह हज़ार सैंतालीस करोड़। तो लगभग देखा जाए तो लगभग नब्बे करोड़ यहाँ पे कम है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों मार्केट जो एस्टिमेट था उसको बीट नहीं कर पाया। यहाँ पे जिस वजह से एक हल्का सा करेक्शन हो सकता है। आप देखिए H D F C bank बहुत जल्द यहाँ पे मर्जर होगा एच डी एफ सी का, तो मुझे नहीं लगता कि वो बहुत बड़ा करेक्शन होगा, बट हाँ थोड़ा बहुत नेगेटिव में ओपन होने का चांस है। आप जैसे कि आपको मालूम है, चाहे Infosys हो चाहे H D F C bank हो, जिसका वेटेज निफ्टी फिफ्टी में बहुत ज़्यादा है, मतलब इसके अंदर अगर पाँच परसेंट गिर भी गया तो इसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट कहीं ना कहीं ऑल ओवर मार्केट में आपको देखने को मिल सकता है। तो जिस वजह से मैं बोल रहा हूँ कि ये तो दो रीज़न हो गया। तीसरा रीज़न ये है कि H D F C bank आज की डेट पे अपना ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। कितना हाई है देखिए, सत्रह सौ दो रुपये। लास्ट डे शेयर कहाँ पे क्लोजिंग दिया था, सोलह सौ पचानबे रुपये। तो हो सकता है कि कल यहाँ पे यहाँ से एक सेलिंग प्रेशर भी देखने को मिल सकता है। तो हो सकता है दोस्तों यहाँ पे H D F C bank का शेयर भी कल करेक्ट हो सकता है। आपको क्या लगता है इस बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अब दोस्तों चौथा कंपनी का मैं आपको नाम दिखा रहा हूँ, ये बेसिकली कोई कंपनी नहीं बल्कि पूरा का पूरा सेक्टर मैं आपको बोलूँगा, नज़र रखिए। वह यहाँ पे easy trip planner I R C T C हो गया, उसके साथ साथ एयरलाइन सेक्टर को भी जुड़ लीजिए। इसके पीछे वजह क्या है तो चलिए देख लेते हैं। पर उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। तो कारण कुछ ऐसा है कि आज ये आज का अपडेट आप देख सकते हो, इंडिया के अंदर जो कोविड का न्यू केसेस है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। लास्ट डे चौबीस घंटे के अंदर ऑलमोस्ट दस हज़ार के ऊपर केस पहुंच चुका है, आ, मतलब एक ही दिन के अंदर आया है। और उसके साथ साथ जो एक्टिव केस का नंबर अगर हम बात करें तो ऑलमोस्ट यहाँ पे पूरा पैन इंडिया पे सत्तावन हज़ार दोस्तों क्रॉस कर चुका है और लगातार हमें बढ़ता देखने को मिला। और कहीं ना कहीं दोस्तों स्पेसिफिक कुछ सेक्टर्स जैसे कि टूर एंड टूरिज्म सेक्टर हो गया, एयरलाइन सेक्टर हो गया, रेलवे सेक्टर हो गया, इसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा इंपैक्ट आ सकता है। बट हाँ, डिपेंड करेगा मार्केट के ऊपर। कल अल्टीमेटली अगर मार्केट का साथ मिल गया तो उतना ज़्यादा कोई बहुत बड़ा करेक्शन होने का चांस काफ़ी कम है। बट हाँ, मार्केट में अगर अल्टीमेटली थोड़ा नेगेटिव मूड रहा या थोड़ा डाउन में ओपन हुआ तो उस केस में दोस्तों चाहे इजी माई ट्रिप या इजी ट्रिप प्लानर हो गया, I R C T C हो गया, एयरलाइन सेक्टर में इंडिगो ग्लोबल को उठा लीजिए, जेट एयरवेज को उठा लीजिए, ठीक है। उसके साथ साथ आप यहाँ पे रेलवे सेक्टर में बहुत सारे शेयर्स हैं जहाँ पे आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स, कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स मैं आपको बोल दिया जहाँ पे कल करेक्शन हो सकता है। अब देखिए सीधी सी भाषा में मार्केट में हंड्रेड परसेंट गारंटी तो कुछ भी नहीं है, ठीक है, डिपेंड करता है न्यूज़ के ऊपर। तो कहीं ना कहीं दोस्तों मोस्ट प्रॉब्ली जो यहाँ पे जो चांस है या पॉसिबल चांस है वही मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। बाकी दोस्तों आपका क्या विचार है कमेंट करके जरूर बताना। आगे बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएगा तो रिक्वेस्ट करूँगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।